Hello and welcome to all in our YouTube channel Agri Mantra, changing the way of thinking. मेरा नाम है ऋषि शर्मा और आज आप सभी के लिए मैं लेकर आ चुका हूँ Entomology का पार्ट थ्री। तो गाइस देखिए, प्रीवियस के दोनों सेशंस में हम लोगों ने बहुत सारे Entomology के कॉन्सेप्ट्स को अपने क्लियर किया, आपके जितने भी डाउट्स बने उनको भी सॉल्व किया और उनसे रिलेवेंट एक क्विज की सीरीज़ भी रखी जिसमें हमने प्रीवियस डिस्कस हुए सेशंस में उनसे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बने उनको रखा और उसके साथ ही साथ Entomology के लैंडमार्क्स के बारे में डिस्कस किया, ठीक है। और जो ऐसे मेजर साइंटिस्ट जो Entomology से रिलेटेड हैं, यानी कि ऐसे एंटोमोलॉजिस्ट जिनका बहुत ही ज़्यादा बड़ा कंट्रीब्यूशन है in the field of entomology, और साथ ही साथ ऐसे इंस्टीट्यूशंस जो Entomology के लिए वर्क करते हैं या फिर Entomology से रिलेटेड हैं, वो कहाँ इस्टेब्लिश हैं, उनके इस्टेब्लिशमेंट ईयर कब हुए, तो इस तरह के जितने भी क्वेश्चंस जो डायनेमिक बन सके, जो क्वेश्चन में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में या तो आए हुए हैं या फिर उनके आने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा हैं, उन सभी को एक मिला के हमने एक अच्छी सी क्विज डिस्कस की हुई है। लास्ट जिन्होंने अभी तक नहीं देखा है वो फटाफट से जाएं और प्लेलिस्ट बनी हुई है हमारे agri mantra चैनल पे, वहाँ पे क्लासेस बाय ऋषि सर में आप जाके वहाँ पे आप देख सकते हैं तीनों सेशंस को, जिसमें मैंने दो Entomology का सेशंस कराया है और एक उनसे बेस्ड उन पे बेस्ड एक क्विज की सीरीज़ भी हुई है। तो आज के सेशन में पार्ट थ्री में हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा एक डायनेमिक रहने वाले कॉन्सेप्ट के बारे में, जिसमें Morphology of Insect हम डिस्कस करेंगे। Morphology of Insect डिस्कस करेंगे, उसके साथ ही साथ क्लासिफिकेशन देखेंगे फाइलम आर्थ्रोपोडा का और क्लास इंसेक्टा का। तो देखिए गाइस, इस टॉपिक को जब मैं टैक्सोनॉमी और classification of phylum Arthropoda detail में पढ़ाऊंगा बाद में, उसके लिए आप परेशान मत होइए। मैं जब वहाँ पढ़ाऊँगा तो आपको सारा ट्रिक्स एंड टिप्स भी बताऊंगा, उसके पहले आपके कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर करूंगा। यहाँ पे इस चीज़ को बताने का सिर्फ और सिर्फ मेरा मकसद ये है कि देखिए, Morphology और या फिर फिजियोलॉजी की बात करें हम insect के केस में, वहाँ पे जो एग्जाम्पल्स आएंगे तो उन एग्जाम्पल्स या फिर उस उस एग्जाम्पल्स को समझने के लिए कि वो भैया insect किस ऑर्डर के हैं, उसको समझने के लिए सिर्फ और सिर्फ मुझे यहाँ पे आपको एक general classification of phylum Arthropoda की और क्लास इंसेक्टा की यहाँ पे मुझे समझाने की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है, इसलिए मैं वहाँ यहाँ पे आज इसको बाकायदा डिस्कस करने वाला हूँ। उसके साथ ही साथ body wall ऑफ Insect की भी बात करेंगे और insect के लाइफ साइकिल में एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस रहने वाले जो एक प्रोसेस होती है जिसे Metamorphosis कहते हैं, Metamorphosis के बारे में भी हम यहाँ पे डिटेल्ड वे में यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। उसके साथ ही साथ Types of Larvae देखेंगे और हेड ओरिएंटेशन की भी बात करेंगे insect के केस में, ठीक है। उसके पहले कुछ क्वेश्चंस जो आप लोग के बने रहते हैं हमेशा माइंड में कि सर आप हिंदी में नहीं पढ़ाते हैं, तो देखिए गाइस, जो मेरा कंटेंट रहता है वो प्योर इंग्लिश में रहता है, बट जो मेरा समझाने का तरीका है या फिर जिसमें मैं समझाता हूँ, मैं ज़्यादा यूज़ करता हूँ हिंदी का। तो आप ध्यान से सुनिए मेरे एक एक शब्द को, हाँ, मेरा हर एक शब्द आपके लिए क्वेश्चन पेपर के लिए हर एक क्वेश्चन के समान है, ठीक है। उसके साथ ही साथ कुछ लोग के मन में हमेशा चलता रहता है कि सर सिलेबस हमारा कंप्लीट हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा एग्जाम के पहले। तो देखिए, हमारी agri mantra की पूरी टीम आपके सिलेबस को कंप्लीट कराने के लिए या फिर आपके कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करने के लिए जी जान से लगी हुई है। तो आपके एग्जाम्स के पहले इतने सारे क्विजेस करा दिए जाएंगे, आपका सारा सिलेबस कई बार रिवाइज़ करवा दिया जाएगा, ठीक है। तो आप परेशान मत होइए उसके लिए लेके, ठीक है। और सेशंस जो होते हैं हमारे, उन सेशन को गाइस अप्रिशिएट करने के लिए यदि आपको पसंद आता है तो लाइक ज़रूर किया करिए, शेयर भी करिया करिए अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। और जितने भी डाउट्स और क्वेश्चंस बनते हैं आप लोग के, आप बेझिझक आके कमेंट सेक्शन में पूछा किया करिए, वहाँ पे आपका बहुत ही ज़्यादा स्वागत है, ठीक है। तो आप बिल्कुल झिझका मत करिए, आप आइए कमेंट सेक्शन में अपने क्वेश्चंस करिए। और यदि आप हमारे agri mantra के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो फटाफट से जुड़ जाइए। टेलीग्राम में तो डेली क्विज की शुरुआत भी हो चुकी है, बारह बजे दोपहर में और शाम को आठ बजे। तो वहाँ पे आप डेली क्विज आइए, दीजिए और अपने जो प्रिपरेशन है उसको बूस्टअप कीजिए, ठीक है। स्टार्ट करते हैं फिर आज का सेशन। तो देखिए, सबसे पहले डिस्कस करेंगे Morphology of Insect के बारे में। देखिए, प्रीवियस सेशन में भी मैं डिस्कस कर चुका हूँ। मैंने आपको बताया था कि insect की जो बॉडी स्ट्रक्चर होती है वो बेसिकली थ्री पार्ट्स में डिवाइड होती है। जो पहला पार्ट होता है वो होता है हेड, दूसरा होता है थोरेक्स और तीसरा होता है एब्डोमेन। यही तीनों में पूरा जो बॉडी स्ट्रक्चर होता है insect का वो पूरा बटा, बटा होता है। अब देखिए, जो बटने का रीजन्स में बटने की जो प्रक्रिया होती है insect में उसको क्या कहते हैं, टेगमोसिस। यहाँ से एक क्वेश्चन बना। ये सारे जो क्वेश्चंस मैं आपको देता जाता हूँ इसको कृपया करके आप ध्यान से सुना करिए। अगर आपका मन करे तो कृपया करके नोट किया करिए, ठीक है। ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होती हैं। तो अगर देखिए, अब आपके स्क्रीन के सामने एक insect की एक जनरल स्ट्रक्चर भी मैंने रखी हुई है, जहाँ पे आप क्लियरली समझ सकते हैं हेड पोर्शन कहाँ से कहाँ है, थोरेक्स और एब्डोमेन भी आपको दिख रहा है। जो हेड पोर्शन हमारा होता है वो कंसिस्ट करता है माउथ पार्ट्स को। तो माउथ पार्ट्स की भी हम डिस्कस आगे अपने फर्दर सेशन में करने वाले हैं। टाइप्स ऑफ माउथ पार्ट देखेंगे, वहाँ पे कौन कौन से insect में किस किस ऑर्डर में किस टाइप के माउथ पार्ट्स पाए जाते हैं, ठीक है। एंटीनी किस किस टाइप के होते हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद जो टाइप ऑफ विंग्स होते हैं, टाइप्स ऑफ लेग्स होते हैं insect के केस में, यहाँ से क्वेश्चन हमेशा बनता है। ibps afo का एग्जाम हो, चाहे आपका NABARD का एग्जाम हो, चाहे SBI का एग्जाम हो, और नेट जेआरएफ में तो पूछा ही जाता है, उसके बिना तो पेपर बनना ही नहीं है। तो इसको ध्यान रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन करेंगे। और उसके बाद फिर फिजियोलॉजी में जब चलेंगे तो फिजियोलॉजी बहुत ही ज़्यादा शानदार हम डिस्कस करने वाले हैं। तो ये सारी बातें हो गई एक जनरल Morphology के बारे में। अब देखिए, अब जैसा कि मैंने कहा आपसे कि देखिए Morphology या फिर फिजियोलॉजी समझने के लिए आप जो एग्जाम्पल्स मैं यहाँ पे सुनाऊंगा या समझाऊंगा या बताऊंगा वो आपको पता होने चाहिए कि किस ऑर्डर के हैं, किस फाइलम के हैं। तो उसके लिए मैं आपको एक general classification of phylum Arthropoda यहीं पे समझा दे रहा हूँ। देखिए, जो फाइलम आर्थ्रोपोडा होता है is basically classified into seven classes. अब कई से आ, लोग यहाँ पे कंफ्यूज होंगे कि सर मैंने तो सिक्स क्लासेस पढ़ी हैं। देखिए, कई कई एंटोमोलॉजिस्ट जो हैं अलग अलग अपनी किताबों में उन्होंने जिक्र किया हुआ है। एक जो आ, क्लास होती है फाइलम आर्थ्रोपोडा के अंतर्गत जिसे कहते हैं ट्राइलोबिटा, वो होती है इंस्टिंक्ट ग्रुप। तो इंस्टिंक्ट ग्रुप होने के नाते कई एंटोमोलॉजिस्ट क्या करते हैं या फिर कई राइटर क्या करते हैं कि इस वाले आ, क्लास को अपने क्लासिफिकेशन से हटा देते हैं। तो वहाँ पे आपको सिर्फ छः क्लासेस देखने को मिलती हैं। But guys, exam point of view से आपको शार्प होना पड़ेगा।
शार्प होना पड़ेगा। और यहाँ पे जो मैं डिस्कस कर रहा हूँ यही इसका बेसिकली क्लासिफिकेशन है कि फाइलम आर्थ्रोपोडा जो है वो सेवन क्लासेस में डिवाइड है। अब देखिए फाइलम आर्थ्रोपोडा से एक क्वेश्चन और बनता है, वो क्वेश्चन क्या बनता है कि जो फाइलम आर्थ्रोपोडा है वो लार्जेस्ट फाइलम है इनवर्टिब्रेट्स की, ठीक है। क्वेश्चन नोट करते चलिए, मैं जितने भी क्वेश्चन आपको बताता चलता हूँ आपके सारे exam point, point of view से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसे सीरियसली लीजिए, नोट करते हुए चलिए, ध्यान से सुनिए। जितने भी क्वेश्चन बने कमेंट सेक्शन में आइए, आप अपने क्वेश्चंस को पूछिए वहाँ पे, ठीक है। सेशन अगर पसंद आ रहा हो तो फटाफट से लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए ताकि उनको भी बहुत सारी आसानी मिल सके, वो भी अपना प्रिपरेशन को बूस्टअप कर सकें, ठीक है, उन्हें भी कुछ फ़ायदा हो जाए। तो अब फाइलम आर्थ्रोपोडा में कौन कौन से क्लासेस आते हैं उनकी भी डिस्कस कर लें। जो पहली हमारी क्लास होती है वो होती है ओनिकोफोरा। ओनिकोफोरा में ऐसे मेंबर्स आते हैं जिनके क्लॉज होते हैं, मतलब उन्हें क्या कह सकते हैं, क्लॉ बियरिंग। एग्जाम्पल की बात कर लें तो पेरीपेटस। दूसरा जो हमारा क्लास होता है उसे हम क्या कहते हैं, क्रस्टेसी। क्रस्टेसी के मेंबर्स क्या होते हैं, उनकी जो आउटर मोस्ट बॉडी स्ट्रक्चर होती है वो क्या होती है, वो थोड़ी हार्डी होती है। हार्डी होने के नाते इनका नाम क्या पड़ गया, क्रस्ट, क्रस्ट लाइक स्ट्रक्चर, यानी कि क्रस्ट मतलब उनकी जो ऊपर की बॉडी है वो हार्डी है, तो क्रस्ट लाइक होने के नाते नाम क्या पड़ गया इसका, क्रस्टेसी। ऐसे आपको सीखना है, समझना है। एग्जाम्पल में जैसे प्रॉन हो गए, क्रैब हो गए। तीसरा जो हमारा क्लास है वो है एरेक्नीडा। एरेक्नीडा क्लास है। एरेक्नीडा में ऐसे मेंबर्स आते हैं जो स्पाइडर लाइक स्ट्रक्चर रखते हो अपने बॉडी की। एग्जाम्पल में जैसे स्कॉर्पियन हो गया, स्पाइडर हो गया, माइट्स हो गए, ठीक है। इस तरह के मेंबर जो होते हैं वो एरेक्नीडा क्लास में आते हैं। चौथा जो हमारा क्लास है वो है चिलोपोडा। चिलोपोडा में जो मेंबर्स आते हैं जैसे सेंटीपीड्स हो गया। देखिए सेंटीपीड से भी क्वेश्चन हमेशा बनते रहते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में। वो क्या बनता है, सीधा क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछ लेता है कि सेंटीपीड जो है वो कौन से क्लास से बिलोंग करता है। आपको वहाँ पर चार क्लास दे देगा और उन चारों क्लासों में से आपको एक अपना आंसर टिक करना रहता है। तो यहाँ से आपको क्लियर याद रखिएगा कि चिलोपोडा क्लास का मेंबर है सेंटीपीड, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, जो पांचवी क्लास है हमारी वो है डिप्लोपोडा। डिप्लोपोडा मतलब ऐसे मेंबर्स जो दो लेग्स कंसिस्ट करते हों, ठीक है, जिनके दो लेग्स होते हैं। डिप्लो से यहाँ देखिए वर्ड की अगर हम पोस्टमार्टम करें तो वर्ड के पोस्टमार्टम से भी आपको दिख रहा है डिप्लो मतलब टू और पोडा मतलब लेग्स, यानी कि ऐसे मेंबर्स जिसके दो लेग्स होते हैं। एग्जाम्पल की बात करें तो जैसे मिलीपीड हो गया, ठीक है। और छठवां, जैसे मैंने पहले आपसे कहा, जो छठवां हमारा क्लास है वो है insect ग्रुप, नाम क्या है, ट्राइलोबिटा। तो ये भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। सीधा एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा क्या कि कौन सा ग्रुप जो है, या कौन सा क्लास फाइलम आर्थ्रोपोडा का कौन सा क्लास एक्सटिंक्ट ग्रुप है, which class is extinct in phylum Arthropoda, तो याद रखिएगा ट्राइलोबिटा। सातवां जो क्लास है हमारा वो है हेक्सापोडा। हेक्सापोडा का अगर वर्ड का पोस्टमार्टम करें तो हेक्सा मतलब होता है सिक्स और पोडा मतलब होता है लेग्स, यानी कि ऐसे मेंबर्स जिनके सिक्स लेग्स होते हैं कंसिस्ट करते हैं वो, ठीक है। दूसरा नाम क्या देते हैं इसी को, क्लास इंसेक्टा। आई बात समझ में? तो क्लास इंसेक्टा को हेक्सापोडा क्यों कहा जाता है, उनके छह पैरों की होने की वजह से। एग्जाम्पल की बात करें तो ग्रास हॉपर। ये आ गई बात समझ के, आ, समझ में फाइलम आर्थ्रोपोडा के बारे में। अब जो सातवां हमारा क्लास है गाइज यहाँ पे नोट करिएगा, जो सातवां हमारा क्लास है यानी कि हेक्सापोडा या फिर क्लास इंसेक्टा, वही हमें पूरे एग्रीकल्चर Entomology में पढ़ना है डिटेल्ड वे में। यहाँ जितने प्रकार के इसके अंडर में ऑर्डर्स आएंगे, उनके क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स हैं, ठीक है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट ऑर्डर्स हैं, मैं सिर्फ उन्हीं का डिस्कशन इस पूरे सीरीज़ में मैं करने वाला हूँ, ठीक है। तो अब बात कर लेते हैं क्लास हेक्सापोडा या फिर इंसेक्टा की। तो इसका जब आ, देखेंगे क्लास इंसेक्टा का पोस्टमार्टम जब करेंगे तो क्लास इंसेक्टा भी दो सब क्लासेस में डिवाइड है। दो सब क्लासेस में डिवाइड होने का जो इनका बेस है वो क्या है कि ऐसे मेंबर्स या फिर ऐसे insect जिनके पास विंग्स प्रेजेंट हैं और ऐसे मेंबर्स जिनके पास विंग्स या फिर पंख प्रेजेंट नहीं है। तो देखिए जिनके पास विंग्स एब्सेंट हैं, एब्सेंट का मतलब अनुपस्थित है, उनके पास विंग्स नहीं है, ए फॉर एब्सेंट, तो याद रखिएगा ए फॉर एब्सेंट से ए टेरिगोटा, मतलब ए टेरिगोटा के जितने मेंबर हुए वो क्या हुए हमारे विंगलेस हुए, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ से बना। और विंगलेस होने के साथ ही साथ उनमें जो Metamorphosis की प्रक्रिया होती है वो भी एब्सेंट होती है। तो याद रखिएगा ए फॉर एब्सेंट, क्या क्या एब्सेंट, पहला तो विंग एब्सेंट, दूसरा Metamorphosis एब्सेंट। अच्छा, Metamorphosis क्या होती है उसका डिस्कशन हम इसी सेशन में करने वाले हैं, तो बने रहिए सेशन के लास्ट तक। सेशन पसंद आ रहा हो तो फटाफट से लाइक करिए, क्वेश्चन बन रहा हो कमेंट सेक्शन में जाइए, क्वेश्चन लिखिए अपना और इसे शेयर करते चलिए। जितने लोग नए जुड़े हैं आज agri mantra चैनल से, वो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। देखिए जो दूसरा सब क्लास है उसे क्या कहते हैं हम, टेरिगोटा, यानी कि ऐसे मेंबर्स जिनके पास विंग्स होते हैं, जो पंखधारी होते हैं, ठीक है, जिनके जिनके में उड़ने की कैपेसिटी होती है, याद रखिएगा। और साथ ही साथ उनके में Metamorphosis भी प्रेजेंट होता है। Metamorphosis को आसानी से समझने के लिए ऐसे समझा जा सकता है, जैसे इंसानों की अगर बात करें, ह्यूमन बींग्स की, तो ह्यूमन बींग्स की भी लाइफ में कई सारी स्टेजेस आती हैं। कभी वो बच्चा रहता है, बच्चे से फिर वो बड़ा होता है, फिर वो वयस्क बनता है, वयस्क होने के बाद फिर वो वृद्ध बनता है, बूढ़ा हो जाता है। उसी तरह से insect के केस में भी कई सारे स्टेजेस आते हैं पूरे लाइफ साइकिल के दौरान, ठीक है। उसमें वो अपना जो है कायांतरण यानी कि रूप को समय समय पर परिवर्तित करता रहता है। तो इस प्रकार की जो प्रक्रिया insect के केस में हो रही है उसको हम क्या टर्म देते हैं, Metamorphosis, और हिंदी में क्या कहते हैं, कायांतरण या रूपांतरण। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए क्लास इंसेक्टा की भी फर्दर हम बात कर लेते हैं, प्लस हाँ, बट क्लास इंसेक्टा की फर्दर डिवीजन करने से पहले एक क्वेश्चन मैं और आपको बताता चलूँ कि याद है, आ, आप याद करिए फर्स्ट सेशन में मैंने आपसे डिस्कस किया था कि क्लास इंसेक्टा की जो मोस्ट एडाप्टेबल क्लासिफिकेशन है वो किसने दी थी। मैंने वहाँ पे जिक्र किया था और नाम बताया था आपको कि डॉक्टर ए डी इम्स साहब ने डॉक्टर ए डी एम्स साहब ने जो है वो क्लास इंसेक्टा की सबसे एडॉप्टेबल क्लासिफिकेशन दी थी। ये याद रखिएगा, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो क्लास इंसेक्टा की हम डिस्कस करते हैं क्लासिफिकेशन की, वो सबसे ज़्यादा एडॉप्टेबल किसकी क्लासिफिकेशन है, वो है डॉक्टर ए डी एम्स की। ठीक है, तो यहाँ पे भी जो क्लासिफिकेशन मैं डिस्कस कर रहा हूँ क्लास इंसेक्टा की, वो भी किसकी दी हुई है, वो भी दी हुई है डॉक्टर ए डी एम्स की। तो देखिए डॉक्टर एम्स की जो क्लासिफिकेशन है उसमें क्लास इंसेक्टा को दो सब क्लासेस में डिवाइड किया गया है, एक ए टेरिगोटा में और दूसरा टेरिगोटा में। ठीक है, ए टेरिगोटा में और दूसरा टेरिगोटा में। तो जो टेरिगोटा के अंतर्गत टोटल ऑर्डर्स हैं वो कितने ऑर्डर्स हैं, चार। यहाँ से मैं क्वेश्चन आपको एक और बना के दे रहा हूँ, उसे भी ध्यान रखिएगा। क्लास सब क्लास ए टेरिगोटा से कितने आ, बने ऑर्डर, चार बने। और अगर सब क्लास टेरिगोटा की बात करें तो सब क्लास टेरिगोटा में भी दो डिवीज़न आते हैं, एक आता है डिवीज़न वन एक्सोटेरिगोटा और जो दूसरा डिवीज़न होता है वो होता है एंडोटेरिगोटा, जिसका हम नेक्स्ट स्लाइड में डिस्कस देखेंगे, डिस्कस करेंगे। तो देखिए दो डिवीज़न हो गए यहाँ पे सब क्लास टेरिगोटा में, एक हो गया एक्सोटेरिगोटा और दूसरा है एंडोटेरिगोटा। तो देखिए सब क्लास ए टेरिगोटा में कितने ऑर्डर हो गए, चार। और डिवीज़न वन सब क्लास टेरिगोटा के डिवीज़न वन एक्सोटेरिगोटा में कितने ऑर्डर हो गए, गिनिए यहाँ पे। तो यहाँ पे जब आप गिनेंगे तो आपको यहाँ पे कितने ऑर्डर मिलेंगे, सोलह। तो ये सोलह हो गए एक्सोटेरिगोटा के। और जो एंडोटेरिगोटा है वहाँ पे आपको कितने ऑर्डर और देखने को मिलेंगे, टोटल नाइन। तो सोलह चार बीस और नौ उनतीस, यानी कि याद रखिएगा जो डॉक्टर एम्स के द्वारा दी हुई क्लासिफिकेशन है क्लास इंसेक्टा की, उसमें टोटल नंबर ऑफ ऑर्डर्स कितने हैं, ट्वेंटी नाइन, जिसमें जो चार आते हैं वो ए टेरिगोटा सब क्लास के अंतर्गत आते हैं, और जो सोलह आते हैं वो सब क्लास टेरिगोटा के एक्सोटेरिगोटा डिवीज़न के अंतर्गत आते हैं, और जो नौ आते हैं वो एंडोटेरिगोटा डिवीज़न के अंतर्गत आते हैं। टोटल नंबर ऑफ ऑर्डर्स कितने हो गए, ट्वेंटी नाइन, और अलग अलग में मैंने बता दिया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब जो सब क्लास ए टेरिगोटा के ऑर्डर्स हैं, जैसे थाइनोसोरा हो गया एग्जाम्पल में सिल्वर फिश, ठीक है, दूसरा हमारा हो गया कोलम्बोला, स्प्रिंग टेल, प्रोटूरा हो गया जिसमें प्रोटूरांस आते हैं, और डिप्लूरा हो गया जिसमें डिप्लूरांस आते हैं। ठीक है, इसी तरह से एक्सोटेरिगोटा, एक्सोटेरिगोटा के ऑर्डर जैसे इफे मेरोपटेरा हो गया, जैसे एग्जाम्पल में मे फ्लाइज हो गए, दूसरा ओडोनेटा हो गया जिसमें ड्रैगन फ्लाई और डेमसल फ्लाई आते हैं। ठीक है, इसी तरह से प्लेकोप्टे प्लेकोप्टेरा हो गया जिसमें स्टोन फ्लाई आती है। तो इस तरह के ऑर्डर हो गए। उसके बाद ऑर्डर आर्थोप्टेरा हो गया, फैजमिडा हो गया, डर्माप्टेरा हो गया, एम्बायोप्टेरा हो गया। देखिए यहाँ पे मैं सिर्फ आपको ऑर्डर समझा रहा हूँ, बता रहा हूँ उनके नाम एग्जाम्पल्स के साथ, ताकि अभी जो मैं Morphology डिस्कस करूँगा वहाँ पे आपको जैसे ही एग्जाम्पल में जैसे नाम लिया ग्रास हॉपर का, तो ग्रास हॉपर का नाम लिया तो आपके माइंड में कौन सा ऑर्डर आना चाहिए, आपके माइंड में ऑर्डर आना चाहिए आर्थोप्टेरा। यानी कि मैं अगर ग्रास हॉपर की बात कर रहा हूँ तो यानी किसकी बात कर रहा हूँ, किस ऑर्डर की, आर्थोप्टेरा की बात कर रहा हूँ। तो सिर्फ इतना समझाने के लिए मैं यहाँ पे क्लास इंसेक्टा के डिस्कस अभी कर रहा हूँ, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं जब क्लासिफिकेशन और टेक्सोनॉमी डिटेल में पढ़ाऊँगा वहाँ पे मैं एक बहुत बढ़िया सा ट्रिक और टिप्स आपको देने वाला हूँ, जिसमें आप कभी भी कोई भी अपना क्वेश्चन गलत नहीं करेंगे। कौन सा insect किस ऑर्डर का है, ठीक है। तो वहाँ से आपको और उस ऑर्डर के क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर हैं, ठीक है, उनमें कौन से टाइप का विंग्स पाया जाता है, कौन से टाइप के माउथ पार्ट्स पाए जाते हैं, वो सब कुछ मैं वहाँ पे ट्रिक्स एंड टिप्स के द्वारा आपको वहाँ पे सिखाने वाला हूँ। तो परेशान होने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है आपको, ठीक है। बने रहिए हमारे सेशंस के साथ। ये हो गई इतनी बात एक्सोटेरिगोटा की। इंडोटेरिगोटा भी देख लेते हैं। इंडोटेरिगोटा में जैसे मैंने कहा कि नौ ऑर्डर आते हैं, उन नौ ऑर्डर कौन कौन से हैं? न्यूरोप्टेरा हो गया जिसमें एंटी लायंस आते हैं एग्जाम्पल में, ठीक है। मैकोप्टेरा हो गया जिसमें स्कॉर्पियन फ्लाइज आते हैं, लेपिडोप्टेरा हो गया, ट्रिप्टेरा हो गया, डिप्टेरा हो गया, सिफोनोप्टेरा हो गया, हाइमनोप्टेरा हो गया, कोलियोप्टेरा हो गया और स्टेप्सिप्टेरा हो गया। देखिए क्लासिफिकेशन की अब बात मैंने यहाँ पे छिड़ी हुई है, तो आपको एक क्वेश्चन और बताता चलूँ कि आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर क्लास इंसेक्टा इतना बड़ा और इतने बड़े ऑर्डर में, इतने बड़े क्लास में इतने सारे ऑर्डर, तो पता कैसे, याद कैसे रखेंगे कि कौन सा insect किस ऑर्डर का है। तो गाइस यहाँ पे मैं आपको एक ज़बरदस्त सा ट्रिक देने वाला हूँ और वो ट्रिक ये है कि आपको मैं यहाँ पे बहुत ही सीमित और सीमित क्या, मैं नंबर बता दे रहा हूँ कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको केवल सात ऑर्डर्स को देखने की, समझने की और पढ़ने की आवश्यकता है। इन्हीं सात ऑर्डर से आपके जो भी एग्ज़ाम हो, चाहे वो नेट जे आर एफ का एग्ज़ाम हो, चाहे वो I B P S A F O का एग्ज़ाम हो, चाहे वो NABARD एस बी आई का एग्ज़ाम हो, सिर्फ इन्हीं सातों ऑर्डर्स के कैरेक्टरिस्टिक फीचर, माउथ पार्ट, जितने भी टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, कौन सा insect किस ऑर्डर का है, उन्हीं सातों ऑर्डर से आपको क्वेश्चन यहाँ पे मिल जाएंगे। इसके बाहर आपको पढ़ने की कतई भी कोई ज़रूरत नहीं है। तो सीधे टर्म में इसको क्या कह सकते हैं कि एग्रीकल्चर इंपॉर्टेंट के जो insect होते हैं वो सात ऑर्डर्स के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे हमको ए टेरिगोटा जो सब क्लास है उसके ऑर्डर से हमें कोई मतलब लेना देना नहीं है। बचा क्या, दो हमारे पास, हाँ सॉरी सब क्लास टेरिगोटा बचा। सब क्लास टेरिगोटा में जो दो डिवीज़न है, एक है एक्सोटेरिगोटा और दूसरा है एंडोटेरिगोटा। एक्सोटेरिगोटा से तीन ऑर्डर जो सबसे मेन होते हैं एग्रीकल्चर पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है, जिसे हम एग्रीकल्चर Entomology में बाकायदा एकदम डिटेल में डिस्कस करेंगे, क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम पेपर में बनना ही बनना है। घबराइएगा बिल्कुल मत, वहाँ पे ही मैं आपको ट्रिक्स एंड टिप्स दूंगा। यहाँ पे एक जनरल क्लासिफिकेशन बता रहा हूँ। तो एक्सोटेरिगोटा के जो मेन इंपॉर्टेंट एग्रीकल्चर इंपॉर्टेंट जो ऑर्डर्स होते हैं उनमें जो सबसे पहला नाम होता है वो होता है आइसोप्टेरा, ठीक है, आइसोप्टेरा जिसमें टर्माइट्स आते हैं। जो दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑर्डर होता है वो होता है थाई थाइसेनोप्टेरा। थाइसेनोप्टेरा जो होता है हमारा, इसी के जस्ट नीचे लगा हुआ है, उसमें जो थ्रिप्स आते हैं, जैसे एग्जांपल में थ्रिप्स होता है तो वो हो गया थाइसोप्टेरा। उसके अलावा हेमीप्टेरा जो हमारा ग्रुप होता है जिसमें बग्स वगैरह पाए जाते हैं, तो ये तीन ऑर्डर जो हैं वो एक्सोप्टेरिगोटा के हो गए, ठीक है। और तीन, तीन ऑर्डर ये हो गए एक्सोटेरिगोटा के। एंडोटेरिगोटा का जो लेपिडोप्टेरा ऑर्डर होता है जिसमें बटरफ्लाई और मोथ्स पाए जाते हैं, एक ये हो गया। दूसरा डिप्टेरा जिसमें ट्रू फ्लाइज यानी मॉस्किटोज वगैरह पाए जाते हैं, वो ट्रू फ्लाई हो गए जो डिप्टेरा में आते हैं, दो हो गए। और एक होता है हाइमनोप्टेरा जिसमें बीज और वैप्स वगैरह आते हैं। और जो सातवां और सबसे इम्पॉर्टेंट जो ऑर्डर होता है वो होता है कॉलियोप्टेरा, जिसमें बीटल्स और वीविल्स पाए जाते हैं। तो तीन ऑर्डर हो गए किसके, इंडोटेरिगोटा, एक्सोटेरिगोटा के, और चार ऑर्डर हो गए किसके, इंडोटेरिगोटा के। तो ये चार तीन सात जो ऑर्डर हैं यही बस मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्रीकल्चर ही इंपॉर्टेंट हमारे ऑर्डर्स होते हैं, ठीक है। अब देखिए कॉलियोप्टेरा ऑर्डर से एक क्वेश्चन और बनता है। जैसे मैंने आ, आपको लार्जेस्ट फाइलम बता दिया, कौन सा इन्वर्टिब्रेट्स के केस में कौन सा होता है, फाइलम आर्थ्रोपोडा। उसी तरह से एक क्वेश्चन यहाँ से और बनता है, क्या क्या क्वेश्चन बनता है कि जो फाइलम आर्थ्रोपोडा का लार्जेस्ट ऑर्डर है वो कौन सा है। तो लार्जेस्ट ऑर्डर आपको याद रखना है फाइलम आर्थ्रोपोडा का, वो है कॉलियोप्टेरा, ठीक है। ये होता है largest order of phylum Arthropoda. एक क्वेश्चन यहाँ से मैंने आपको ये निकाल के दिया, सात ऑर्डर की सिर्फ स्टडी करनी है पूरे एग्रीकल्चर Entomology में, ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब आ जाते हैं अपने मेन कॉन्सेप्ट यानी body wall ऑफ insect पे। उसके पहले, उसको जानने के पहले कुछ और मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की डिस्कस कर लें। तो देखिए, grouping of insects body segments into distinct regions is known as tagmosis. मैंने पहले ही स्लाइड में आपसे डिस्कस किया कि जो है रीजन्स में, insect बॉडी स्ट्रक्चर के रीजन्स में जो बढ़ने की प्रक्रिया होती है उसको क्या कहते हैं हम, टैगमोसिस, ठीक है। अब जो सेगमेंट्स होते हैं, अब चूंकि टेगमोसिस प्रक्रिया की बात होती है तो टेगमोसिस प्रक्रिया के अंतर्गत जो सेगमेंट्स होते हैं उन सेगमेंट्स को क्या नाम दिया जाता है, टेगमेटा। उसके ग्रुप को नाम दिया जाता है टेगमेटा, ध्यान रखिएगा यहाँ पे। और जो एक सेगमेंट, एक पर्टिकुलर सेगमेंट की यदि बात करें तो उस पर्टिकुलर सेगमेंट को क्या कहा जाता है, टेगमा। और कुछ सेगमेंट्स के अगर ग्रुप की बात करें तो उस उस पूरे ग्रुप को क्या नाम दिया जाता है, टेगमेटा। और पूरे प्रोसेस का नाम क्या है, टेगमोसिस। तीनों टर्म्स ध्यान से याद रखिएगा। अगर आपको सेशन पसंद आ रहा है तो प्लीज़ जल्दी से फटाफट से लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ ताकि उन्हें भी इसका फ़ायदा मिल सके, ठीक है। और कमेंट तो करके अपना ज़रूर अपना फीडबैक दीजिए कि मेरा सेशन आपको कैसा लग रहा है, क्या इंप्रूवमेंट आप मुझमें देखना चाहते हैं, ठीक है। मेरे एडवांटेज डिसएडवांटेज सभी चीज़ की बात करिए, मुझे देखना बहुत ही ज़्यादा पसंद लगे, अच्छा लगेगा। आपका स्वागत है, कमेंट सेक्शन में आइए और अपनी राय दीजिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए एक क्वेश्चन और जो हमेशा बनता रहता है IBPS AFO के एग्जाम में और नेट जेआरएफ में, वो क्या बनता रहता है कि जो insect के अलग अलग रीजन्स होते हैं, तीन बताया मैंने, पहला बताया हेड, दूसरा बताया थोरेक्स और तीसरा बताया एब्डोमेन। उसमें जो सेगमेंट्स होते हैं उनकी कितनी संख्या में सेगमेंट्स होते हैं, तो देखिए याद रखिएगा हेड में छः सेगमेंट होते हैं, थोरेक्स में तीन सेगमेंट होते हैं और एब्डोमेन में लगभग आठ से ग्यारह सेगमेंट होते हैं। वो डिपेंड करता है अलग अलग ऑर्डर्स पे कि कौन से ऑर्डर का insect है, उसी आधार पे जो एब्डोमेन के सेगमेंट होते हैं वो उस पर डिपेंड करते हैं। किसी में आठ हो सकते हैं, किसी में नौ, किसी में दस, किसी में ग्यारह हो सकते हैं। बाकी जो हेड और थोरेक्स के सेगमेंट होते हैं वो हमेशा से बराबर रहते हैं, छः और तीन, ठीक है। अब body wall ऑफ insect जो है उसे दो नाम और से जानते हैं, एक क्या जानते हैं इंटीगुमेंट और दूसरा क्या जानते हैं एक्सोस्केलेटन। याद रखिएगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ओरिजिन या फिर नेचर की बात कर लें तो किस नेचर का होता है, ध्यान रखिएगा इस एक्टोडर्मल नेचर का होता है, ठीक है। एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं।
<clears throat> स्ट्रक्चर ऑफ body wall की देख लेते हैं, एक जनरल क्लासिफिकेशन या फिर एक जनरल कैटेगरीज देख लेते हैं। तो देखिए insect की जो body wall होती है वो जनरली स्टडी के आसानी के लिए दो सेक्शंस में डिवाइड कर लेते हैं। एक को कहते हैं एपिडर्मिस और दूसरे को कहते हैं क्यूटिकल। एपिडर्मिस जो होती है वो इनर सेलुलर लेयर होती है और क्यूटिकल जो होती है वो आउटर नॉन सेलुलर लेयर होती है, पॉइंट टू बी नोटेड। अब एपिडर्मिस की जो सब डिवीजन्स होती है, सब कैटेगरी नहीं होती है, लेकिन क्यूटिकल की होती है। तो क्यूटिकल को हम कितने डिवीजन में बांट लेते हैं? पहला होता है एंडोक्यूटिकल, दूसरा होता है एक्सोक्यूटिकल और तीसरा होता है इपीक्यूटिकल। ठीक है, अगर ऐसा समझ में ना आए तो अगले स्लाइड में फिगर आने वाली है, मैं वहाँ से भी आपको समझा के आपका कॉन्सेप्ट एकदम से body wall का क्लियर करने वाला हूँ, ताकि भविष्य में कोई भी क्वेश्चन आए आपसे गलती ना होने पाए। अब देखिए इपीक्यूटिकल को भी हम फर्दर पाँच में डिवाइड करते हैं। पहला इनर एपिक्यूटिकल, दूसरा outer epicuticle, cuticulin, wax layer और सीमेंट लेयर। तो ये हो गए एपिक्यूटिकल के भी डिवीजन। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या बनता है, यहाँ से एक क्वेश्चन ये बनता है कि प्रोक्यूटिकल किसे कहते हैं, प्रोक्यूटिकल किसे कहते हैं। तो देखिए गाइस, अगर इंडोक्यूटिकल और एक्सोक्यूटिकल ये जो दो लेयर्स होती हैं, ये दो लेयर्स एडजेसेंट होती हैं, मतलब लगी हुई रहती हैं आपस में। तो लगी हुए ना हो, होने के नाते अगर इन दोनों लेयर्स को हम मिला के देखें तो इन दोनों लेयर्स को मिला के क्या टर्म दिया जाता है, प्रोक्यूटिकल टर्म दिया जाता है। तो ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट करते हुए चलिएगा। प्रोक्यूटिकल किससे मिलकर बना होता है, एंडोक्यूटिकल और एक्सोक्यूटिकल। तो आप अपना आंसर क्या करेंगे, एंडोक्यूटिकल और एक्सोक्यूटिकल। ठीक है, उसके अलावा कंपोजिशन की बात कर लेते हैं क्यूटिकल की। तो कंपोजिशन ऑफ क्यूटिकल में चार प्रोटीन्स पार्टिसिपेट करती हैं। उन चारों प्रोटीन्स के नाम क्या क्या हैं, काइटिन, ठीक है, आर्थ्रोपोडिन, स्क्लेरोटिन और रेसिलिन। ये चार प्रोटीन्स होती हैं जो क्यूटिकल ऑफ कंपोजिशन में पार्टिसिपेट करती हैं। अब देखिए फिगर देख लीजिए, body wall ऑफ insect कैसी होती है। तो देखिए अभी मैंने क्या समझाया है आपको कि एक जो पोर्शन होता है वो होता है एपिडर्मिस का, ठीक है, और एक जो होता है वो होता है क्यूटिकल का। क्यूटिकल के अंदर कितने हमने डिवीज़न किए थे फर्दर, एक को कहा था हमने एंडोक्यूटिकल, एक को कहा था एक्सोक्यूटिकल जिसे पिगमेंटेड लेयर भी कहते हैं, और जो अपर मोस्ट ये आपको थिन लेयर दिखाई दे रही है इसे क्या टर्म दिया जाता है, एपिक्यूटिकल। ठीक है, ये हो गई क्यूटिकल की बात। अब जो अलग से क्वेश्चन बनते हैं उसके बारे में आपको बताता चलूँ। देखिए मैंने कहा था प्रोक्यूटिकल के बारे में, तो प्रोक्यूटिकल के बारे में मैंने क्या कहा था आपसे कि इंडोक्यूटिकल और एक्सोक्यूटिकल, यानी कि ये वाला जो पोर्शन है इसको हम क्या कहते हैं, क्या टर्म देते हैं, प्रोक्यूटिकल टर्म देते हैं। ठीक है, ये याद रखिएगा यहाँ से। अब देखिए जो अलग से क्वेश्चन यहाँ पे बनते हैं, एक क्वेश्चन बनता है कि जो वैक्स लेयर होता है वो वैक्स लेयर सिक्रीट कौन करता है, तो आपको ध्यान रखना है वैक्स लेयर के जो सिक्रीशन होती है वो करती है एपिडर्मल लेयर। ठीक है, एपिडर्मल करती है। यहाँ पे आपको एक बेसमेंट लेयर भी दिखाई दे रही होगी एपिडर्मिस से लगी हुई। तो बेसमेंट लेयर का काम क्या, बेसमेंट लेयर की थिकनेस से क्वेश्चन बनता है हमेशा एग्जाम में, वो ये बनता है कि जो बेसमेंट लेयर की थिकनेस कितनी होती है? तो गाइस आपको ध्यान रखना है कि बेसमेंट लेयर की जो थिकनेस होती है वो 0.5 माइक्रॉन होती है। कितनी होती है? 0.5 माइक्रॉन होती है, ठीक है। उसके अलावा आपको एक स्ट्रक्चर ऊपर दिखाई दे रहा होगा, ये स्ट्रक्चर, इसे एक टर्म दिया जाता है सीटी। सीटी का काम क्या होता है body wall में insect के, जो सीटी होती है वो केस रूपी संरचना होती है, हेयर लाइक स्ट्रक्चर होती है। ये insect के चलने में, शिकार से अपने प्रे से चिपकने के लिए उसमें सहायता करती है, ठीक है, उसको पकड़ने के लिए, कैप्चर द प्रे, उसमें ये सीटी जो है एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो इस सीटी की जो निर्माण होती है, उस निर्माण में कौन-कौन सी सेल या फिर कौन-कौन सी चीज़ें पार्टिसिपेट करती हैं, तो आपको ध्यान रखना है ट्राइकोजन सेल। जो ट्राइकोजन सेल्स होती हैं वो सीटी का निर्माण करती हैं। यहाँ से आपको एक क्वेश्चन ये ध्यान रखना है। और जो सॉकेट होता है जिसमें सीटी रहता है अपने इनिशियल टाइम में, इनिशियल पीरियड में जिसमें सीटी रहता है, उसको क्या टर्म दिया जाता है? उसको टर्म दिया जाता है टर्मोजन सेल, ठीक है। इतनी बातें आपको समझ में आ गई। तो ये सारे जो क्वेश्चन body wall से बनते हैं वो मैंने आपको यहाँ पे क्लियर कर दिया। बढ़ते हैं आगे, देखिए अब आगे अपने क्वेश्चन पे चलते हैं। Shedding of old cuticle accompanied by the formation of new cuticle called as moulting और एक्डाइसिस। अब देखिए जो insect की body wall होती है, body wall में जो क्यूटिकल होती है वो क्यूटिकल एक टाइम के दौरान या फिर एक टाइम के साथ धीरे धीरे पुरानी होती चली जाती है। तो जब क्यूटिकल पुरानी हो जाती है तो insect क्या करता है, उसे अपने बॉडी स्ट्रक्चर से निकाल के एक नई क्यूटिकल वहाँ पे उस स्थान पे अपने आप, ये एक नेचुरल फिनोमिना है, तो नेचुरल फिनोमिना के अंतर्गत वो स्किन हट के एक नई स्किन जिसे क्यूटिकल कहते हैं, वो नई क्यूटिकल वहाँ पे बन जाती है। तो इस प्रकार पुरानी क्यूटिकल के जाने और नई क्यूटिकल के बनने की जो पूरी प्रक्रिया होती है उसको टर्म क्या दिया जाता है, उसको कहा जाता है मोल्टिंग, ठीक है। मोल्टिंग या फिर एक्डाइसिस, दोनों टर्म्स को याद रखना है आप लोगों को, मोल्टिंग या एक्डाइसिस। हिंदी में इसको केचुली उतारना कहते हैं। तो insect यानी कीट के अपने शरीर से जो केचुली उतारने की प्रक्रिया होती है उसको क्या टर्म दिया जाता है, मोल्टिंग या फिर एक्डाइसिस। अब देखिए एक जो कंफ्यूजन क्रिएट होता है एग्जाम में वो क्या होता है, एक क्वेश्चन ये बनता है कि जो डिटैचमेंट होती है क्यूटिकल की फ्रॉम द एपिडर्मिस, इस जो उसे क्या कहते हैं, मतलब एपिडर्मिस से क्यूटिकल के डिटैचमेंट को क्या नाम दिया जाता है, तो उसे क्या कहा जाता है गाइस, एपोलाइसिस। तो कंफ्यूज नहीं होना है, एक्डाइसिस अलग प्रक्रिया है और एपोलाइसिस अलग प्रक्रिया है। एपोलाइसिस जो है वो है detachment of cuticle from the epidermis is called as apolysis. तो ये आपको ध्यान रखना है। एक क्वेश्चन और निकाल के आपको देता हूँ कि जो टाइम इंटरवल होता है दो मोल्टिंग्स के बीच में, उसको क्या टर्म दिया जाता है, उसको क्या कहा जाता है, स्टेडियम। ये आपको याद रखना है, ठीक है। और मोल्टिंग के बाद जो स्किन, जो पुरानी क्यूटिकल होती है जिसे insect अपने शरीर से त्याग देता है, निकाल देता है, एक्सट्रैक्ट कर देता है या फिर कास्ट ऑफ कर देता है, उस स्किन को क्या नाम दिया जाता है, उस स्किन को कहा जाता है एक्सुवी। एक्सुवी को हिंदी में क्या कहा जाता है, एक्सुवी को हिंदी में कहा जाता है केचुली।
आपने बचपन से देखा होगा सांप को अपनी केचुली उतारते हुए, तो वहीं से आपको एक जनरल सा आइडिया लग सकता है कि जो केचुली यानी मोल्टिंग की जो प्रक्रिया होती है insect में वो कैसी होती है, ठीक है। अब देखिए क्यूटिकुलर अपेंडेजेस की बात कर लेते हैं। क्यूटिकुलर अपेंडेजेस को दो में डिवाइड कर लेते हैं, एक को नॉन सेलुलर और दूसरे को सेलुलर। नॉन सेलुलर जो स्ट्रक्चर्स होते हैं जैसे माइन्यूट हेयर्स हो गए, थॉर्स हो गए, तो ये स्ट्रक्चर्स किस में आते हैं, नॉन सेलुलर में आते हैं। और जो ब्रिसल्स होते हैं, फ्लाइज होते हैं, वो यूनिसेलुलर स्ट्रक्चर होते हैं, वो सेलुलर में आते हैं, ठीक है। इसी तरह से कुछ insect जिन पे body wall पे स्पर और स्पाइंस पाए जाते हैं, वो किस में आते हैं, वो भी सेलुलर में आते हैं, वो मल्टी सेलुलर में आते हैं, ठीक है। तो ये हो गया क्यूटिकुलर अपेंडेजेस की बात। इतनी सारी बातें हो गई। अब देखिए जो मैंने आपसे कहा था कि एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फिनोमिना जो नेचुरल फिनोमिना है पूरे insect की लाइफ साइकिल में, वो क्या है, Metamorphosis. और यहाँ से हर एक एग्जाम में क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना है आपको, अच्छे से समझना है Metamorphosis की प्रक्रिया होती क्या है। Metamorphosis जो है is the change in growth and development of an insect from one stage to the next undergoes during its life cycle from birth to maturity. मतलब कीट के जन्म से लेके उसके मैच्योर होने तक, उसके प्रौढ़ होने तक, उसके पूरे लाइफ साइकिल के दौरान एक स्टा एक स्टेज से दूसरे स्टेज में जाने के लिए जो जाता है, किसके लिए जाता है, क्यों चेंज होता है, उसके ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए, ताकि उसके शरीर का वृद्धि और विकास हो सके। तो कीट के वृद्धि और विकास के लिए जो उसके जन्म से उसके प्रौढ़ होने तक जो एक चरण से दूसरे चरण में जो परिवर्तन होता है जाने के लिए, उस परिवर्तन को क्या नाम दिया जाता है, Metamorphosis, जिसे हिंदी में कायांतरण या रूपांतरण नाम दिया जाता है। तो याद रखना है आपको, metamorphosis is the change in the growth and development of an insect from one stage to the next undergoes during its life cycle from birth to maturity. ये जो नेचुरल फिनोमेना है वो insect के यानी कीट के जन्म से ही शुरू हो जाती है, ठीक है, जन्म से ही शुरू हो जाती है और इसके मैच्योर होने तक चलती ही रहती है। अब टाइप्स ऑफ Metamorphosis समझ लेते हैं। तो देखिए बेसिकली तीन टाइप के होते हैं Metamorphosis. जो तीनों के नाम हैं वो क्या क्या हैं, एक होते हैं ए मेटाबोला, दूसरे होते हैं हेमी मेटाबोला और तीसरे होते हैं होलो मेटाबोला। ए मेटाबोला से क्या समझ में आ रहा है आपको, ए मतलब एब्सेंट, यानी कि ऐसे मेंबर्स यानी ऐसे insect जिसमें मेटाबॉलिज्म Metamorphosis की प्रक्रिया होती ही नहीं है, एब्सेंट होती है, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, नो Metamorphosis. तो Metamorphosis होती ही नहीं है, तो इस प्रकार के जो मेंबर होते हैं उनको किस कैटेगरी में रखा जाता है या फिर टाइप ऑफ मॉर्फोसिस उनका क्या होता है, वो होता है ए मेटाबोला। अच्छा, एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल में जैसे सिल्वर फिश एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। और फिर से मैं कह रहा हूँ, सेशन पसंद आ रहा हो तो फटाफट से लाइक करिए, शेयर करिए, और जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं, दिमाग में डाउट बन रहा है, आप कमेंट सेक्शन में भरते जाइए, भरते जाइए, मैं रिप्लाई करता जाऊँगा, करता जाऊँगा।
दूसरा जो टाइप्स है Metamorphosis का वो है हेमी मेटाबोला। हेमी मेटाबोला को नाम से ही समझ में आ रहा है, हेमी और मेटाबोला, यानी कि Metamorphosis जो प्रक्रिया होती है ये इनकम्प्लीट होती है, यानी कि अपूर्ण होती है। अपूर्ण मतलब क्या, वो भी मैं समझाने वाला हूँ आपको। अभी देख लीजिए एग्जाम्पल, एग्जाम्पल में जैसे ड्रैगन फ्लाई और डेमसिल फ्लाई। देखिए अब समझ में आ रहा है आपको कि मैंने वहाँ आके आपको general classification of phylum Arthropoda और क्लास इंसेक्टा क्यों समझाया, क्योंकि यहाँ अब एग्जाम्पल आने लगे हैं। तो आप जैसे मैंने नाम लिया ड्रैगन फ्लाई और डेमसिल फ्लाई का, तो आपके माइंड में क्या है, एक फटाक से ऑर्डर आ जाना चाहिए कि ड्रैगन फ्लाई और डेमसिल फ्लाई किस ऑर्डर से बिलोंग करते हैं, ठीक है। इसी तरह से होलोमेटाबोला, होलोमेटाबोला को क्या नाम दिया जाता है, कंप्लीट Metamorphosis. एग्जाम्पल में जैसे बटरफ्लाई हो गया, मोथ हो गया, ठीक है, फ्लाई और बीज हो गया, तो ये किस में आते हैं, होलोमेटाबोला, जिसे कहते हैं कंप्लीट Metamorphosis. अब समझते हैं कि Metamorphosis जो होती है वो कौन सी इनकम्प्लीट होती है और कौन सी कंप्लीट होती है, दोनों में अंतर क्या है। देखिए जो इनकम्प्लीट Metamorphosis होती है जिसको हम क्या कहते हैं, हेमी मेटाबोला, और जो कंप्लीट मेटाबो-, Metamorphosis होती है उसे क्या कहते हैं, होलोमेटाबोला। तो होलोमेटाबोला में जो स्टेजेस लाइफ के होते हैं, पूरे लाइफ साइकिल में जो स्टेजेस होते हैं insect में, वो कितने हो जाते हैं, चार, याद रखिएगा। और वो स्टेज कौन-कौन से हैं, सीक्वेंस से मैं आपको बता रहा हूँ। जो पहली स्टेज है वो है एग, एग से लार्वा बनता है, लार्वा से प्यूपा बनता है और प्यूपा से बनने के बाद वो एडल्ट स्टेज में जाता है। तो ये चार स्टेज हो गए जो कम Metamorphosis को कंप्लीट बनाते हैं। इसी तरह से हेमी मेटाबोला यानी कि इनकम्प्लीट Metamorphosis की बात करें तो यहाँ सिर्फ कितने स्टेज पाए जाते हैं, तीन स्टेज पाए जाते हैं। जो पहला स्टेज होता है वो होता है एग का, दूसरा होता है निम्फ का और तीसरा होता है एडल्ट का। यानी वो पहले एग बनता है, एग से निम्फ बनता है और निम्फ से एडल्ट बनता है। तो ये जो तीन स्टेज हो गए ये इसको बनाते हैं इनकम्प्लीट। आई बात समझ में अब कि इनकम्प्लीट Metamorphosis क्या होती है, कंप्लीट Metamorphosis क्या होती है। एग्जाम्पल्स मैं दे चुका हूँ आपको, तो एकदम क्लियरली याद रखिएगा, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये आपका क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पे लिखा है यंग निम्फ और लेटर निम्फ, यानी ऐसा निम्फ जो अभी जस्ट निम्फ में एग से ट्रांसफर, ट्रांसफर हो, ट्रांसफर्स होके, सॉरी, एग से चेंज होके निम्फ बना है, यानी बहुत ही कम टाइम अभी हुआ है उसको निम्फ बने हुए, अभी वो यंग है, इसलिए इन टर्म क्या दिया गया, यंग निम्फ। कुछ टाइम बीत जाने के बाद जब उसकी थोड़ी सी ग्रोथ हुई, उसको फेवरेबल एनवायरमेंटल कंडीशन मिला, फीडिंग किया उसने, थोड़ी सी उसकी बॉडी इनलार्ज हुई और उसको क्या टर्म दिया गया, लेटर निम्फ। बट दोनों अलग अलग नहीं है, हैं निम्फ ही दोनों, इसलिए यहाँ पे तीन स्टेज, ठीक है। इतनी बातें उम्मीद है आपको पूरी समझ में आ चुकी होंगी। अब देखिए Types of Larvae देख लेते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। यहाँ से आपको क्वेश्चन देखिए कैसे पूछ रहा है, पहले तो ये समझ लीजिए। क्वेश्चन में आपको क्या उठा के दे देगा कि बटरफ्लाई जो है वो कौन से टाइप का लार्वा है। तो बटरफ्लाई आपको याद रखना है, बटरफ्लाई कौन से टाइप का लार्वा है वो मैं यहाँ पे मतलब क्वेश्चन आपको बता दिया कि आपको वहाँ पे चार ऑप्शन दे देगा अलग अलग टाइप लार्वी के नाम लिख के, उसमें से आपको सही आंसर करना है, ठीक है। इस टाइप का क्वेश्चन यहाँ से बनता है। तो बनता जो क्वेश्चन है मैंने आपको बता दिया। अब देख लेते हैं Types of Larvae क्या है। लार्वी मैंने बता दिया कौन सी स्टेज है, Metamorphosis की है, कंप्लीट की है या फिर इनकम्प्लीट की है, वो आपको क्लियर कर दिया मैंने। अब Types of Larvae देख लेते हैं। Types of Larvae बेसिकली पांच कैटेगरीज में डिवाइड हैं, ठीक है, पांच कैटेगरीज में डिवाइड हैं। पहला जो Types of Larvae होता है उसे कहते हैं हम निम्फ। निम्फ जो होता है वो ऑर्थोप्टेरा के और हेमीप्टेरा ऑर्डर के जितने भी मेंबर्स होते हैं उनमें जो Types of Larvae होता है वो कौन सा होता है, निम्फ होता है। एग्जाम्पल की बात करें तो ऑर्थोप्टेरा में जो ग्रास हॉपर होता है, लोकस्ट होते हैं, वो ऑर्थोप्टेरा के ऑर्डर में आते हैं और उनके जो Types of Larvae होता है वो कौन सा होता है, निम्फ होता है। तो याद रखना है आप लोग को। इस तरह से हेमीप्टेरा में बग्स, वाइट फ्लाई, एफिड और जेसिड, ठीक है। अब देखिए जो दूसरा टाइप है हमारा लार्वी का वो क्या है, वो है कैटरपिलर। तो कैटरपिलर में जितने भी लेपिडोप्टेरा ऑर्डर के जितने मेंबर्स आते हैं, जैसे बटरफ्लाई, मोथ, बॉलवर्म, तो ये सारे जो मेंबर्स हैं वो किस में आते हैं, लेपिडोप्टेरा ऑर्डर में। और लेपिडोप्टेरा ऑर्डर के जो Types of Larvae है वो क्या है, कैटरपिलर है, ठीक है। लेकिन एक क्वेश्चन यहाँ पे कंफ्यूज करता है पूछ के, वो क्या है, जो लेसन ग्रेन अगर बोरर की बात करें, जो छोटे साइज के ग्रेन बोरर होते हैं वो जो हैं उनको कैटरपिलर नहीं कहा जाता है। तो इन्हें छोड़ के बाकी के जितने मेंबर हैं लेपिडोप्टेरा के वो कैटरपिलर के अंतर्गत या फिर उनका Types of Larvae कैटरपिलर होता है, ठीक है। अब ग्रब आगे बढ़ते हैं। तीसरा जो टाइप होता है वो होता है ग्रब। अब इसमें जो कोलियोप्टेरा और हाइमनोप्टेरा के जितने मेंबर होते हैं उनमें जो Types of Larvae होता है वो कौन सा होता है, उन्हें क्या कहते हैं, उन्हें कहते हैं ग्रब। कोलियोप्टेरा के मेंबर जैसे बीटल्स हो गए, वीवल्स हो गए, हाइमनोप्टेरा में जैसे बीज हो गए, वेस्प हो गए, तो ये सारे जो Types of Larvae हैं उसे क्या टर्म देते हैं, ग्रब, ठीक है। इसी तरह से जो चौथा हमारा टाइप है वो है मैगट। मैगट जो है वो जितने भी डिप्टेरा के मेंबर होते हैं उनका जो Types of Larvae है उन्हें क्या टर्म दिया जाता है, मैगट, ठीक है। ये हो गई इतनी सारी बातें। पांचवा जो हमारा आखिरी वो है टाइप ऑफ लार्वी वो है नियाट्स। नियाट्स जो है जितने भी ऑडोनेटा ऑर्डर के जितने भी मेंबर हैं जैसे ड्रैगन फ्लाई और डेमसेल फ्लाई, उनके जो Types of Larvae होते हैं उनको क्या नाम दिया जाता है, उनको नाम दिया जाता है नियाट्स का, ठीक है। इतनी सारी बातें अब आपको समझ में आ चुकी हैं। और एक चलते चलते स्ट्रक्चर ऑफ insect देख लेते हैं। तो मैंने आपको पहले ही डिस्कस कर दिया है कि हेड होता है, थोरेक्स होता है और एब्डोमेन होता है, ठीक है। और ये जो आपको एक <clears throat> रॉड लाइक स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है इसको क्या कहा जाता है, इसको कहा जाता है एंटीनी। एक सेंसरी ऑर्गन होता है और उसके बारे में जितने भी करेक्टरिस्टिक फीचर होते हैं, टाइप ऑफ एंटीनी कौन कौन से insect में होते हैं, वो सब कुछ हम अपने फर्दर सेशन में डिस्कस करने वाले हैं वाले हैं। उसी तरह से माउथ पार्ट्स, तो ये आपको जो फिगर दिखाई दे रहा है ये ग्रास हॉपर का एक डायग्राम है। तो ग्रास हॉपर में जो माउथ पार्ट्स होता है वो चेविंग एंड कटिंग टाइप का होता है। तो इस प्रकार के जो माउथ पार्ट्स भी अलग अलग टाइप के जो भी होते हैं उसको हम डिस्कस करेंगे अपने फर्दर सेशन में, ठीक है। तो ये एक, एक जनरल आपको स्ट्रक्चर ऑफ insect मैंने दिखाने की कोशिश यहाँ पे की हुई है ताकि आपको एक अंदाज़ा लग सके कि insect की जो बॉडी स्ट्रक्चर होती है वो किस टाइप की होती है, ठीक है। अलग अलग बॉडी पार्ट्स के नाम क्या होते हैं वो आप यहाँ पे देख लीजिए। आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं अपने आज के <coughs> बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जो है हेड ओरिएंटेशन, जिसे दूसरे भाषा में कहते हैं types of head in insect. तो देखिए insect में जो हेड होते हैं उन्हें हम बेसिकली तीन पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं। किसके बेसिस पे, ये याद रखना है आपको। वो होता है जबड़े के बेसिस पे, जबड़ा यानी कि जिसे कहते हैं जा। तो जबड़े के बेसिस पे हम insect के हेड को तीन पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं। अब आप पूछेंगे सर जबड़े के आधार पे कैसे, तो देखिए जबड़े के आधार पे ऐसे कि जबड़ा कहाँ स्थित है हेड के प्रोस्पेक्ट में, यानी कि the location of jaw in the prospect of head, वो कहाँ इस्टेब्लिश है, उसके बेसिस पे हमने अलग अलग क्लासिफिकेशन insect के हेड का हुआ है। जिसमें जो पहला टाइप आता है वो क्या आता है, वो आता है हाइपोग्नैथस, ठीक है। याद रखना है आपको, हाइपोग्नैथस वर्ड की अगर पोस्टमार्टम करें तो हम पाएंगे हाइपो और ग्नैथस। हाइपो मतलब होता है बिलो और ग्नैथस मतलब होता है जा। तो जैसा मैंने आपको समझाया कि जा के बेसिस पे, जा का लोकेशन के बेसिस पे हम डिवाइड करते हैं insect के हेड को। तो देखिए ऐसे insect का ग्रुप या फिर ऐसे insect जिनमें जो जा होता है वो हेड के नीचे पाया जाता हो, इस प्रकार का जो इस प्रकार का जो टाइप्स ऑफ हेड होगा उसे क्या कहेंगे, उसे टर्म देंगे हम हाइपोग्नैथस, ठीक है। अब फिगर से समझिए, ये पोर्शन हो गया हमारा हेड, जिसमें आपको एंटीनी दिखाई दे रहा है, कंपाउंड आई दिखाई दे रहा है और ऑसिलस दिखाई दे रहा है। आई बात समझ में? तो ये हेड हो गया। अब हेड के नीचे देखिए क्या सिचुएटेड है, हेड के नीचे आपको यहाँ पे माउथ दिख रहा है जिसमें जा भी सिचुएटेड है, ठीक है। तो हेड के बिलो है कि नहीं है जा, तो इसलिए क्या टर्म दिया गया है इसको, हाइपोग्नैथस। अब देखिए याद करने के लिए कि कौन सा मेंबर, याद करने के लिए बहुत बढ़िया ट्रिक यहाँ पे है कि जितने भी ऑर्थोप्टेरा ऑर्डर के मेंबर हैं उसमें कौन से टाइप का हेड पाया जाएगा, उसमें पाया जाएगा हाइपोग्नैथस टाइप का हेड। याद रखना है आपको। एग्जाम्पल में बहुत ही ज़्यादा पूछा जाने वाला कि ग्रास हॉपर का जो insect हेड है, टाइप ऑफ insect हेड है, वो कौन सा है, तो आपको वहाँ पे चार ऑप्शन में क्या टिक करना है, हाइपोग्नैथस टाइप का insect हेड है, ठीक है। और कॉकरोच भी आर्थोप्टेरा, मतलब आर्थोप्टेरा ऑर्डर के जितने भी मेंबर्स होंगे उसमें किस टाइप का हेड पाया जाएगा, हाइपोग्नैथस टाइप का हेड पाया जाएगा, याद रखना है आपको। आगे बढ़ते हैं, दूसरा टाइप देखते हैं। दूसरा टाइप है हमारा प्रोग्नैथस। प्रो मतलब इन फ्रंट और ग्नैथस मतलब जा, मतलब नाम से ही सिद्ध है। ऐसे insect का मेंबर्स या फिर ऐसे insect जिनमें जो पोजीशन ऑफ जा है वो In the front of head है, मतलब हेड के आगे है, बिफोर हेड भी कह सकते हैं। तो देखिए जैसे यहाँ पे आपको फिगर से क्लियर है, ये हो गया हमारा हेड पोर्शन और यहाँ पे यहाँ से आपको माउथ पार्ट भी दिख रहा है, यहाँ पे जा भी सिचुएटेड है। तो इस प्रकार के जो insect का insect हेड है उसे क्या नाम दिया जाएगा, उसे नाम दिया जाता है prognathous type of insect head, ठीक है। अच्छा एग्जाम्पल देखिए, जितने भी कॉलियोप्टेरा ऑर्डर के मेंबर्स होंगे, कॉलियोप्टेरा जैसे बीटल्स और बीवल्स हो गए, तो इस प्रकार के जितने भी मेंबर्स होंगे उनमें किस प्रकार का टाइप ऑफ हेड पाया जाएगा, उसमें प्रोगनेथस टाइप का हेड पाया जाएगा। तीसरा जो हमारा टाइप है वो उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं ओपिस्थोगनेथस। ओपिस्थो मतलब होता है बिहाइंड और गनेथस मतलब होता है जा, मतलब नाम से ही समझ में आ रहा है कि ऐसे insect या फिर ऐसे insect ऑर्डर के insect जिनमें जो आ, जा है वो हेड के पीछे पाया जाएगा या हेड के पोर्शन के पीछे सिचुएटेड होगा। तो यहाँ फिगर से भी समझ में आ रहा है कि देखिए हेड पोर्शन इसमें आगे है और जो माउथ का पोर्शन है वो बिहाइंड है हेड के। तो इस टाइप के जो टाइप ऑफ हेड है उसको क्या टर्म दिया जाता है, उसको टर्म दिया जाता है opisthognathous type of insect head, ठीक है। एग्जाम्पल की बात करें तो जैसे हेमीप्टेरा ऑर्डर के जितने भी मेंबर्स होते हैं उनको किस कैटेगरी में रखा जाता है, उसको रखा जाता है ओपिस्थोगनेथस टाइप ऑफ हेड की कैटेगरी में। एग्जाम्पल में जैसे स्टिंक बग। तो ये उम्मीद है आपको ये सेशन बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को मैंने यहाँ पे कवर किया, बाकायदा कॉन्सेप्ट्स के साथ समझाया यहाँ पे, ठीक है। तो अगर आपको सेशन पसंद आया हो तो फटाफट से आप लाइक करिए और कमेंट तो ज़रूर ही करिएगा, अपने क्वेश्चंस बताइए, मेरा सेशन आपको कैसा लगता है, आप मुझमें क्या इंप्रूवमेंट देखना चाहते हैं, आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं आप पूछिए, मैं वहाँ पे आपको रिप्लाई करूँगा, आपके सारे क्वेश्चंस का आंसर दूंगा। मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा यदि आप कमेंट करेंगे तो, ठीक है। अब अगला जो हमारा सेशन होने वाला है वो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। उनमें हम बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं, तो बने रहिएगा हमारे नेक्स्ट सेशन के साथ, ठीक है। उसके साथ ही साथ जितने भी लोग नए हैं हमारे चैनल पे आज जुड़े हुए हैं वो agri mantra चैनल को फटाफट से हमारे सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि हर सेशन की वीडियोस आपको सबसे पहले मिल जाए। उसके साथ ही साथ हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से जुड़िए, वहाँ पे आपको बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वे में Agriculture Current Affairs की डोज, ठीक है, उसके साथ ही साथ क्विजेस, बहुत कुछ इसके साथ ही साथ आपको वहाँ पे एग्रीकल्चर रिलेटेड मिलता रहेगा, ठीक है। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।